कहते हैं ना कि शिक्षा वो श्रेणी है जिसका दूध जिसने पिया वो दहाड़ा है। तो नमस्कार दोस्तों, मैं नितेश TSP Deoghar में एक बार फिर से आपका स्वागत है। जी हाँ दोस्तों, आज की इस वीडियो बहुत ही खास होने वाली है। आज की इस वीडियो बहुत ही महत्वपूर्ण होने वाली है, क्योंकि आज की इस वीडियो में हम आपको एक ऐसे व्यक्ति विशेष के बारे में बताने वाले हैं। अगर आप भारतीय हैं तो ये आपको जानना बहुत ज़रूरी है आपके लिए। अगर आप हिंदुस्तानी हैं तो आपके लिए ये बहुत ज़रूरी है। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को स्टार्ट करते हैं। दोस्तों, जो छोटी छोटी समस्याओं से घबरा जाते हैं और वो कहते हैं कि ये से, ये तो हमसे हो ही नहीं पाएगा, कहते हैं हम गरीब हैं, हमसे हम ये कैसे कर सकते हैं। तो दोस्तों, मैं उन सबसे एक चीज़ यह कहना चाहता हूँ, क्या आपकी समस्या उनकी समस्या से बड़ी है? जी हाँ दोस्तों, आप समझ गए होंगे हम किसकी बातें करने वाले हैं। तो जी हाँ दोस्तों, हम बात करने वाले हैं भारत के निर्माता, संविधान निर्माता डॉक्टर Bhimrao Ambedkar के बारे में। जी हाँ दोस्तों, हम बात करने वाले हैं डॉक्टर Bhimrao Ambedkar के बारे में। दोस्तों मैं आपको बता दूं, डॉक्टर Bhimrao Ambedkar का जन्म अठारह सौ इक्यानवे में हुआ था और वह चौदह भाई बहनों में सबसे छोटे थे और वह अपने माँ बाप के बहुत ही प्यारे थे। जी हाँ दोस्तों, दोस्तों और एक चीज बता दूं, डॉक्टर Bhimrao Ambedkar अपने माता पिता और गुरु को बहुत प्यार करते थे। जी हाँ दोस्तों, दोस्तों आज हम आपको और एक चीज आपको बताने वाले हैं कि आपको ये पता है डॉक्टर Bhimrao Ambedkar का नाम डॉक्टर Bhimrao Ambedkar कैसे पड़ा। जी हाँ, इसके बारे में भी हम अभी चर्चा करने वाले हैं। तो आपको बता दूं, डॉक्टर Bhimrao Ambedkar का नाम में भीम का जो नाम है उसकी माता जी के पास पड़ा था। जी हाँ दोस्तों, उसके माता जी से लिया गया, क्योंकि उसका माता जी का नाम था भीमाबाई। जी हाँ, उसके माता जी का क्या नाम था? भीमाबाई। और जो राव था, राव उसके पिताजी से लिया गया, जिसका नाम था राम जी। राम जी जो कि ब्रिटिश आर्मी में एक अच्छी पोस्ट में थे, यानी कि हम कह सकते हैं वो एक सूबेदार थे। जी हाँ दोस्तों, और इसी कारण से उसका एडमिशन भी स्कूल में हो पाया। अगर उसके पिताजी सूबेदार ना होते तो शायद उसका एडमिशन भी नहीं हो पाता, क्योंकि बाबा साहेब एक छोटी जाति के थे, एक छूत जाति के थे, और, और तभी छूत अछूत भेदभाव की नजरिए से बहुत देखा जाता था। लेकिन पिताजी सूबेदार थे, इस कारण से उन्होंने सरकार से दरख्वास्त की कि मैंने अपनी ज़िंदगी बिता दी आपकी सेवा में, काश हमें अपने बेटे अपने बाल बच्चों को पढ़ने की आप इजाज़त दी जाए। तो ब्रिटिश सरकार ने उसे पढ़ने के लिए इजाज़त दे दी, तो उसका एडमिशन स्कूल में हो गया। जी हाँ दोस्तों, बाबा साहेब का एडमिशन स्कूल में हो गया। तो अब हम बात करने वाले हैं अंबेडकर के बारे में कि आखिर अंबेडकर का नाम, सरनेम अंबेडकर बाबा साहेब को कैसा पड़ा। दोस्तों मैं आपको बता दूं, अंबेडकर का सरनेम बाबा साहेब के गुरु श्री कृष्ण केशव अंबेडकर ने दिया था। जी हाँ दोस्तों, श्री कृष्ण केशव अंबेडकर ने दिया था और वह एक ब्राह्मण जाति के थे। जी हाँ दोस्तों, वह एक ब्राह्मण जाति के थे, लेकिन उन्होंने बाबा साहेब की मेहनत लगन देखकर उन्होंने अपना सरनेम उन्हें दिया, ताकि उन्हें आगे जब वो पढ़ाई करे या फिर कुछ करे तो उन सरनेम को लेकर ऐसी कोई समस्या का सामना ना करना पड़े। इस कारण से उसके गुरु ने उन्हें अपना सरनेम दिया। जी हाँ दोस्तों, वो भी क्या गुरु रहे होंगे उस समय के, जहां इतनी छुआछूत चल रही है और वही ब्राह्मण जाति के उन्होंने अपना सरनेम दे दिया। ऐसे गुरु को मैं नमन करता हूं। तो दोस्तों, ऐसे बाबा साहेब का नाम डॉक्टर Bhimrao Ambedkar पड़ा। तो दोस्तों, बाबा साहेब का नाम ambedkar Bhimrao Ambedkar कैसे पड़ा, इसमें तो आपको कोई समस्या नहीं आ रही होगी, आप पूरा क्लियर हो चुके होंगे कि बाबा साहेब का नाम Bhimrao Ambedkar कैसे पड़ा। दोस्तों, पिताजी के कारण तो उसको स्कूल में एडमिशन मिल गया। जब वह स्कूल गया, सात आठ साल के थे। सात आठ साल के बच्चे को क्या पता क्या छुआछूत होता है, क्या भेदभाव होता है। और उन्होंने जब स्कूल गया तो डायरेक्ट के डायरेक्ट ही क्लासरूम में चला गया। जैसे ही बाबा साहेब क्लासरूम में जाते हैं, सारे बच्चे अचानक से क्लास छोड़ के बाहर आ जाते हैं। जी हाँ दोस्तों, सारे बच्चे अचानक से क्लास छोड़ के बाहर आ जाते हैं। जब क्लास टीचर को जब ये पता चला कि सारे बच्चे बाहर में हैं तो बाहर में क्या कर रहे हैं, तो सारे बच्चे ने इशारा करके दिखाया, एक महार जाति का लड़का क्लासरूम में आके बैठ गया है। तो इस कारण से सारे बच्चे बाहर आ गए थे। तो क्लास टीचर ने भी बाबा साहेब को खूब डांटा, क्योंकि वो भी उच्च श्रेणी के थे। उन्होंने खूब डांटा, खूब धमकाया और उसे क्लास से बाहर कर दिया गया। जी हाँ दोस्तों, दोस्तों आप यहाँ समझ सकते हैं, एक सात आठ साल के बच्चे को जब छुआछूत की वजह से क्लास से बाहर कर दिया जाता है तो सोचिए आप उस पर क्या बीती होगी। जी हाँ, और उसे यह बोला जाता है कि अगर पढ़ना है तो उसे बाहर से ही पढ़े। लेकिन दोस्तों, हद तो तब हो गई जब उसे प्यास लगा, पानी प्यास लगा, तो उन्होंने पानी पीने के लिए घड़ा में चाहा, उसे पानी नहीं पीने दिया गया। जी हाँ दोस्तों, बाबा साहेब को उसको पानी पीने के लिए चपरासी द्वारा बोला गया, चपरासी ऊपर से ही पानी ढाल देता और वह वो नीचे से ही ऐसे करके पिया जाता था, ऐसे करके उसे पानी पिया जाता था। और जिस दिन अगर चपरासी का अगर कोई काम हो, अगर चपरासी स्कूल ना आए तो उस दिन उसे प्यासा ही रहना पड़ जाता था बाबा साहेब को। ऐसे रोज के अत्याचार से तंग आकर बाबा साहब ने एक दिन अपने पिताजी से जाने बोला कि सब मुझे अत्याचार करते हैं, सब मुझे परेशान करते हैं, मैं स्कूल नहीं जाऊंगा। तो उसके पिताजी ने उसे बहुत ही सरलतम से समझाया कि बेटे, इसी चीज़ को बदलना है और ये चीज़ सिर्फ तुम ही बदल सकते हो। पिताजी की बात सुनकर वो भाग उठे और उन्होंने कुछ सवाल नहीं किया और उन्होंने ठान लिया कि इसे बदलना है। और दोस्तों मैं बता दूं आपको, आगे जाकर उन्होंने पूरा सिस्टम ही बदल दिया। जी हाँ दोस्तों, डॉक्टर Bhimrao Ambedkar बाबा साहेब ने आगे जाके पूरा सिस्टम ही बदल दिया। दोस्तों उन्होंने अपने लोगों के लिए उन्होंने जितना भी काम किया, उससे ज़्यादा कहीं उन्होंने हर एक भारतवासियों के अधिकार के लिए काम किया। दोस्तों जो लोग कहते हैं ना कि मैं तो गरीब हूँ, मैं ये सब नहीं कर पाऊंगा, तो मैं उसे कहता हूँ कि दोस्तों बाबा साहेब के बारे में आपको जरूर जानना चाहिए। बाबा साहेब कैसी परिस्थिति से निकलकर कहाँ तक पहुँचा, यह आपको जरूर जानना चाहिए।
आज जिनके नाम पे शहर बसाए जा रहे हैं, आज जिनके नाम पे लाखों मूर्तियां बनाई जा रही है, संविधान के किताब इनके स्टेचू के हाथ में होती है। ऐसे महान व्यक्ति जो भारत रत्न से विभूषित हैं, लेकिन ये बहुत दुख की बात है, उन्हें यह भारत रत्न जिंदा रहते नहीं मिला। भारत रत्न उन्नीस सौ चौवन में स्टार्ट हुआ और उनकी मृत्यु उन्नीस सौ छप्पन में हुई। कायदे से जिंदा रहते इसे मिलना चाहिए था, क्यों? क्योंकि उन्होंने बहुत बड़ा योगदान दिया इंडिया को इस रास्ते में ले जाने के लिए, लेकिन उसे भारत रत्न से नवाजा गया उन्नीस सौ नब्बे में मरणोपरांत। तो एक चीज मैं आपको बता दूं, डॉक्टर Bhimrao Ambedkar यानी कि बाबा साहेब के नाम पे लगभग बत्तीस डिग्रियां हैं। जी हाँ दोस्तों, ये कोई छोटी बात नहीं है, बत्तीस डिग्रियां हैं और स्वतंत्र भारत के पहले कानून मंत्री भी थे बाबा साहेब। दोस्तों, जैसे कि आज चौदह अप्रैल है, बाबा साहेब की जयंती, Bhimrao Ambedkar की जयंती, तो हम सब भारतवासी मिलकर एक संकल्प लें कि इस जयंती दो हज़ार तेईस में हम सब भारतवासी यह संकल्प लें कि हम सब बाबा साहेब के बताए हुए रास्तों में चलें और कोई भी समस्या क्यों ना आए जाए, डट के मुकाबला करना है। बाबा साहेब की तरह, डॉक्टर Bhimrao Ambedkar की तरह डट के मुकाबला करना है। जय हिंद दोस्तों, जय भारत, जय भीम।